हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने channel S J Hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे नमकीन तीन तरह की। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और शेयर करते हैं आप लोगों के साथ। हमने बनाया है आलू भुजिया। तो किस तरह से हमने बनाया, बिल्कुल हल्दीराम वाली आलू भुजिया, वही फ्लेवर है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर हमारी आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो पहले बनाते हैं आलू भुजिया। तो आलू भुजिया के लिए हमने क्या किया, आलू ली है। आलू हमने उबाल लिया था और उबालने के बाद इसको हमने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया। फ्रिज में रखने से इसका मॉइस्चर सारा निकल जाता है और सॉफ्ट ज़्यादा अच्छे से हो जाती हैं। जो जब बहुत ज़्यादा एकदम क्रिस्पी बनेगी, इससे हमारी जो आलू भुजिया बनेगी बहुत बढ़िया क्रिस्पी बनेगी। इसके बाद हमने लिया है ये कद्दूकस छोटा सा है जिसे हम अदरक घिसते हैं, अदरक वाला है ना ये, इस ये इतना बारीक है, इसी से हम कद्दूकस कर लेंगे सारी आलू। तो इतनी बारीक जब इसमें निकलेगी ना तो इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी गांठें नहीं रह जाएंगी और हमारी जो आलू भुजिया बनेगी ना वो बहुत ज़्यादा एकदम बढ़िया सी बनेगी। बिल्कुल जैसे ना हल्दीराम वाली एकदम वही फ्लेवर वही टेस्ट आएगा जो मार्केट में आप खाते हैं, गारंटी है कि वही फ्लेवर आएगा। तो हमने आलू घिस लिया है सारी आलू तीनों, और इसके जो छिलके थोड़ा सा फ्रिज में रखने से हल्के हल्के छिलके जैसे हो गए थे उनको मैंने हटा दिया, जिससे ना हमारी भुजिया बिल्कुल सॉफ्ट बने बढ़िया सी। तो अभी हम क्या करेंगे, जो आलू है आलू को हम फिर से हाथ से इसको अच्छे से मसल मसल के इसको गूंद लेंगे, आटे जैसा गूंद लेंगे, जिससे ना कि एक भी कहीं भी एक गांठ भी जरा ना रह जाए, नहीं तो हमारी भुजिया फिर बढ़िया नहीं बनेगी और बनाने में सांचे में ना तो फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अभी हमने आलू को अच्छे से मैश कर लिया है हाथ से, और मैश करने के बाद बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहेगा। फ्रेंड्स, जब भी आलू भुजिया बनाओ इस तरह की तो फ्रिज में थोड़ी देर के लिए आलू रख दो, तो उससे ना मॉइस्चर उसका सारा आलू का निकल जाता है। अब हम क्या करेंगे, बेसन लेंगे। तो बेसन एक दो तीन चार पाँच, तो हमने तीन आलू लिया है। तीन आलू के हिसाब से हमने पाँच चम्मच बेसन लिया है। थोड़ा सा क्वांटिटी बेसन की रखी है ज़्यादा, थोड़ी सी ज़्यादा रखी है, बहुत ज़्यादा नहीं आलू से। और इसी में अब मिलाएंगे हम मसाले थोड़े से। तो हल्दी डालेंगे कलर के लिए, जिससे ना हमारी जो भुजिया बनेगी ना एकदम कलरफुल बढ़िया सी बनेगी, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अगर डालना चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो ज़रूरी नहीं है, लेकिन हल्दी से ना कलर बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम थोड़ा चटपटे के लिए ना, तीखे के लिए मिर्ची डालेंगे। साथ में हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर।
थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला, आधा चम्मच, सारी चीज़ें आधा चम्मच के हिसाब से डालेंगे। काश्मीरी लाल मिर्च हम एक चम्मच डालेंगे, इससे ना हल्दी और ये मिलके कलर बहुत बढ़िया आएगा। इसके साथ में हम डालेंगे काला नमक और काले नमक के साथ हिसाब से ही हम डालेंगे सफ़ेद नमक, दोनों नमक मिक्स करके डालेंगे तो हमारे बढ़िया बनेगी। और साथ में डाल दिया हमने चाट मसाला और थोड़ी सी हींग। चाट मसाले से जो हमारा फ्लेवर आएगा वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन आएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इस सारी चीज़ें मैंने बिल्कुल उसी हिसाब से हमने डाली है और इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। आलू और बेसन मसाले अच्छे हाथ से इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें आधी कटोरी चम जो है तेल डालेंगे। तेल से ना जो सॉफ्ट होगी, एकदम कड़क नहीं बनेगी, बढ़िया से सॉफ्ट बनेगी। आलू के भी बनाने से अगर तेल नहीं डालने से कभी-कभी सख्त हो जाती हैं, लेकिन अगर तेल थोड़ा सा डाल दो इसमें तो भुजिया बहुत ज़्यादा एकदम क्रिस्पी, इतने करारी बनती है और खुश्क इतनी ज़्यादा होती है कि तुरंत टूट जाती है। अब बस क्या करेंगे, थोड़ा सा अगर आलू गीली है तो फिर पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, अगर नहीं आलू गीली है तो फिर पानी थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम आटे जैसा एक डो बना लेंगे इसका। और तो ये इस तरह से हमारा ना बहुत ज़्यादा सख्त है ना बहुत ज़्यादा आटा मुलायम है। तो इस तरह से हमारा बेसन जो है, बेसन और आलू का जो बैटर है ना, ये बढ़िया सा हमारा तैयार हो गया है डो। तो अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के और इस ना इसको अच्छे से ढक के रख देंगे थोड़ी देर के लिए, इसको सेट होने के लिए। तो तेल इस तरह से लगा देंगे बढ़िया सा। तो ये हमारा आलू भुजिया के लिए भुजिया वाला हमारा जो बेसन का डो है वो तैयार हो गया है, आलू और बेसन का। इसको हम ढक देंगे दस मिनट के लिए। और अब हम दूसरा तैयार करते हैं जो बेसन के सेव बनाएंगे, नमकीन सेव जो मार्केट में मिलते हैं ना, बस वही बनाएंगे। तो इसके लिए हमने लिया है एक कटोरी बेसन और इसमें बहुत ज़्यादा मसाले हम इसमें नहीं डालेंगे। तो लाल मिर्ची पाउडर हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे तीखे के लिए, थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, इससे कलर बढ़िया आएगा। थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला, काला नमक भी थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार डाल देंगे और साथ में डालेंगे सफ़ेद नमक। तो दोनों नमक आप एक नमक डाल सकते हो, चाहे काला नमक या सफ़ेद नमक भी डाल सकते हो, जो पसंद हो। मैंने दोनों मिक्स करके डाला, इससे ना बहुत ज़्यादा बढ़िया सा चटपटापन आ जाता है। साथ में हमने डाल दिया चाट मसाला, तो इसमें हम बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे, थोड़े से मसाले हमने डाले और हल्दी डाल देंगे कलर के लिए। हल्दी और मिर्ची से कलर बहुत ज़्यादा बढ़िया सा आता है हमारे सेव का। और इसी में डालेंगे सरसों का तेल, तो सरसों का तेल भी हमने इसमें भी आधी कटोरी डाल दिया है। और साथ में अब हम डालेंगे इसमें ना थोड़ा सा फ्लेवर के लिए अजवाइन, तो थोड़ी सी हम अजवाइन डाल देंगे।
फ्रेंड्स, थोड़ी सी हींग भी हमने इसमें डाल दी है, वो नहीं इसमें दिख पाई, लेकिन थोड़ी सी हींग भी हमने डाल दिया है। अजवाइन से और हींग से जो ना बेसन का है बहुत ज़्यादा चटपटापन बढ़िया सा आ जाता है, फ्लेवर बहुत बढ़िया सा आता है। तो सारी चीज़ें मिक्स करने के साथ आट थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे का डो इसका बना लेंगे। इसका डो हम थोड़ा सा सॉफ्ट रखेंगे। जो हमारा ये नमकीन सेव बनेगा ना, इसका हम जो है ना थोड़ा सा सॉफ्ट रखेंगे। तो ये कभी-कभी ऐसा होता है, कुछ ऐसा खाने का मन होता है कि कभी चाट बनाना हो या कोई चीज़ बनानी हो, और कभी-कभी यूँ ही चाय के साथ कभी-कभी मन हो जाता है ना, शाम के समय कभी मन हो जाता है सभी लोगों का कि थोड़ा सा इस तरह से खाने का स्नैक्स जैसे हो नमकीन सेव वगैरह सभी को ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इनको किसी चीज़ में भी मिक्स करके खा सकते हो, इसकी नमकीन भी बना सकते हो। तो ये इस बना के रख लेने से इस तरह से रहता, इसको महीनों स्टोर कर दो तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं, इतनी बढ़िया से बन जाते हैं। तो ये भी डो हमारा तैयार हो गया है और तो इसको भी हम ढक के रख देते हैं। और अब हम लेते हैं पहला वाला जो हमारी आलू भुजिया बनाने के लिए है, उसको देख लेते हैं। तो इतनी देर में हमारा आटा जो है ना एकदम बढ़िया सा बेसन सेट हो गया, आलू और बेसन जो हमारा डो है ना भुजिया वाला वो सेट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसके बना लेंगे, हाथ में थोड़ा सा लगाएंगे तेल, जिससे ना हाथ में बेसन चिपके नहीं, नहीं तो बहुत ज़्यादा हाथ में बेसन चिपकने लगता है। और इसके तीन हिस्से करेंगे, एक डो के हम तीन हिस्से करेंगे, इससे ना जो हमारी मशीन है उसमें बढ़िया से हमारे आ जाएंगे। तो इससे तीन हम हिस्से कर लेते हैं। ये इतने ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं, इतनी बढ़िया से हम हमें लगते हैं। भुजिया तो सभी लोगों की फेवरेट होती है, बच्चे हों बड़े हों कोई भी हो, बुज़ुर्ग हों कोई भी हो, सभी लोगों को आलू भुजिया इतनी ज़्यादा फेवरेट होती है कि कहने क्या है। ज़रूरी नहीं है कि बाज़ार से लेके मार्केट से लेके खाई जाए, घर में बना के खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी, बिल्कुल मार्केट वाला स्वाद। तो अभी हमने लिया है मशीन, और मशीन में ना हमने लिया है ये दो हैं, तो ये इस तरह से हमने लिया है, बारीक वाला है और थोड़ा सा मोटे वाला है। तो मोटा वाला हम इसको बाद में बनाएंगे और ना थोड़े से हम ये बारीक वाली, अभी तो आलू भुजिया पहले हम बनाएंगे तो इसके लिए हम बारीक वाला ही लेंगे, जैसे हमारा जो आलू भुजिया बनेगी ना बिल्कुल एकदम मार्केट वाली जैसी ही बने और इतनी ही ज़्यादा पतली बने। तो बस मशीन में लगा देंगे थोड़ा सा तेल, इससे ना बढ़िया सा हमारा बनेगा। तो आटा बहुत ज़्यादा ना सख्त है नहीं और ढीला। और इसके साथ में हम डाल देंगे इसमें जो हमारी ये प्लेट है ये डाल देंगे और साथ में इसमें लगा देंगे डो हम। तो डो हमारे जो ना थोड़ा सा जैसे लगा मुझे कि है कम है तो दो बार में ही ये आ जाएगा, दो बार में हमारे बढ़िया से बन जाएंगे। और बस मशीन कर देते हैं टाइट। लेकिन फ्रेंड्स एक बात का ध्यान रखना, जब इस तरह की मशीन में बनाना तो हाथ साफ़ रखना, नहीं तो ये बंद करने खोलने में मशीन ना थोड़ी सी इस तरीके होती ना, हाथ में जब तेल लग जाता है ना तो खोलने बंद करने में थोड़ा सा दिक्कत होती है, फिसलते हैं हाथ तो नहीं बन पाते हैं जल्दी आसानी से।
तो ये देखो इस तरह से एकदम बढ़िया से निकलने लगे, बारीक बारीक से निकलने लगे, इतने ज़्यादा अच्छे लगते हैं ये। तेल मैंने पहले से चढ़ा दिया था, तेल गर्म हो गया है तो मीडियम फ्लेम पे हमने रखा था। अभी हम देख लेते हैं कि तेल हमारा परफेक्ट हो गया है, गर्म हो गया है या नहीं। तो गर्म तो हो गया है, लेकिन हमें थोड़ा सा और गर्म चाहिए, क्योंकि जैसे ही डालने के बाद थोड़ा सा हम बेसन डाल के देख लेते हैं। अगर ये तुरंत ऊपर आ जाता है तो इसका मतलब हमारा तेल परफेक्ट तैयार हो गया है बनाने के लिए। लेकिन थोड़ा सा टाइम लगा तो कुछ सेकंड के लिए हमने तेल और गर्म कर लिया। तो मीडियम हाई फ्लेम रखेंगे, बहुत ज़्यादा लो नहीं रखेंगे, जिससे ना हमारे बढ़िया से सो बनेंगे। और अगर लो कर देंगे ना तो कलर हमारा चेंज हो जाएगा, कलर इतना बढ़िया नहीं आएगा हमारी भुजिया का। तो अभी बना लेते हैं इस तरह से, जलेबी जैसे ही बस भुजिया इस तरह से हम बना लेते हैं। तो एक बार मशीन में भरने के बाद दो से तीन बार, अगर मशीन पूरी भरी हुई है तो तीन बार शो बढ़िया से निकल सकते हैं। तो आलू भुजिया हमने इस तरह से बना ली है और एकदम बिल्कुल लग रही है मार्केट वाली, बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। हमारे घर में सभी लोगों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है। हमारे घर में क्या बच्चे बूढ़े कहीं हो, बाहर भी सभी लोगों को हर घर में हर घर की पसंद है आलू भुजिया। बच्चों को आलू भुजिया चाहिए या तो चिप्स चाहिए होता है, ये, ये ऐसी चीज़ें होती हैं जो सभी लोगों को पसंद आती हैं। और चाय के साथ तो फिर कहना ही क्या है, मेहमान आए बढ़िया सा आलू भुजिया खिलाओ, मज़ा आ जाए चाय के साथ, तो फिर कहना ही क्या है। तो एक तरफ से ये हो गए हैं और इनको हमने पलट दिया है। ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता, तीन से चार मिनट लगते हैं। चार मिनट में ही हमारी भुजिया ना, तेल क्योंकि अच्छे से गर्म होता है तो ये बहुत जल्दी बन जाता है। और बेसन तो पकने में वैसे भी टाइम नहीं लगाता है, बेसन बहुत जल्दी बन जाता है। तो पहली बार में ये हमारी इतनी बढ़िया से परफेक्ट बने हैं, कलर इतना बढ़िया सा आया है कि बहुत ज़्यादा अच्छा कलर हमारा आया है और एकदम जले नहीं है, ना इनका कलर डार्क हुआ है। और अभी तेल हमारा अच्छे से गर्म है और फटाफट से हम जल्दी से बना लेते हैं सारी इसमें आलू भुजिया इसी तरीके से। तो ये वाली भी बन गई हमारी और बढ़िया सी हमारी आलू भुजिया इस तरह से बनी और एकदम कलर एक जैसा ही आया, किसी का कलर कोई डार्क नहीं हुआ, किसी का कोई लाइट नहीं हुआ, एक कलर में हमारी आलू भुजिया बढ़िया सी बनी है। तो सारी हम भुजिया जो है ना आलू भुजिया इसी तरह से बना लेंगे।
एकदम करारी क्रिस्पी। तो मेरे घर में सबने कहा कि ये तो दुकान खोलने वाली हो गई कि दुकान खोल लो, बढ़िया से बेचो, बहुत बढ़िया से बिकेगी क्योंकि इतनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है, बहुत ज़्यादा अच्छी बनी है। सबने कहा आप तो मार्केट से बिल्कुल भी नहीं खाएँगे और हमेशा यही बना के रखना और इसी तरह से बस बना बना के रख दिया करो, मैं हम लोग खाते रहेंगे। तो मेरे घर में तो फरमाइश हो गई है इस तरह की आलू भुजिया बनाने की। तो हमने कहा ठीक है भाई, बना के रख देते, उसमें क्या स्टोर करके रखना है, बना के एक साथ रख लो, स्टोर कर दो, महीनों खाते रहो। लेकिन महीनों किसी के घर में चलती नहीं है, बच्चे हों बड़े हों, सभी लोगों को ये हर वक्त मतलब कुछ ना कुछ चाहिए होता है खाने के लिए। तो ये हमारी आलू भुजिया हो गई है तैयार, एकदम बढ़िया सी क्रिस्पी, बिल्कुल हल्दीराम वाली, और फ्लेवर बिल्कुल वही वाला आया है। मैंने खाया उनका और उसी फ्लेवर में मैंने बनाया कि फ्लेवर बिल्कुल भी अलग ना होने पाए, जिससे ना सभी लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। इतनी करारी, इतनी क्रिस्पी हो गई एकदम, हाथ लगाने से ऐसे आवाज़ आती है, आवाज़ आ रही है ना फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया से इसकी आवाज़ आ रही है, एकदम कुरकुरी सी, और इतनी मुलायम है कि बस कहने क्या है, मुंह में रखो जैसे ना घुल जाएगी। तो जिनके दांत नहीं हैं वो भी इस तरह की भुजिया खा सकते हैं। तो ये हमारी हो गई आलू भुजिया की तैयार, और इसको रख देते हैं अब हम साइड में, और अब बनाएंगे हम बेसन के सेव। तो बेसन का जो डो हमने तैयार किया है उसको भी अब हम देख लेते हैं। तो ये भी तैयार हो गया है, सेट हो गया है इतनी देर में। थोड़ा सा सख्त हो गया है तो इसमें हम पानी डाल के थोड़ा सा हम इसको गीला कर लेंगे और बस मशीन देंगे। और मशीन में ना थोड़े से हम बनाएंगे बारीक वाले, इसी जैसे आलू भुजिया बनी है, थोड़े से ये वाले बनाएंगे और थोड़े बनाएंगे हम मोटे। तो जितना ये बेसन हमारा है, बेसन के इस तरह के हम दो तरीके बनाएंगे इतने बेसन के, क्योंकि आलू भुजिया हमने काफ़ी बना ली है इसलिए थोड़े से मोटे से हो, क्योंकि मुझे ना मोटे से हो बहुत, चाय के साथ मोटे से हो ना बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो अभी बस फिर से हम मशीन में भरते हैं बेसन, और दो बार में ही इस तरह से भर जाएगा, हो जाएगा हमारा। तो एक बार में हम बारीक सेव बना लेंगे और एक बार जो बचेंगे उससे हम मोटे सेव बना लेंगे। तो ये भी मशीन हमारी तैयार हो गई है। चलो गरम है कढ़ाई और बना लेते हैं फटाफट से ये बेसन के सेव। कढ़ाई बिल्कुल परफेक्ट गरम है तो बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो जल्दी से बना लेते हैं बेसन के सेव, जो नमकीन जो बाहर मिलते हैं ना, इससे जो बहुत बढ़िया, जिसमें प्याज वगैरह मसाले डाल के खाओ ना तो फिर ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। प्याज डाल के खाओ, मसाले चटपटा जो चाट होती है ना, बिल्कुल चाट के जैसे बना के खाओ तो ये बहुत ज़्यादा बढ़िया सी लगती है। भेल इसकी बना के खाने में मज़ा आ जाता है।
और ये तो पकने में और भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा, फटाफट से जल्दी से ये पक गए दो मिनट में ही। तो कलछी में हमारे लग गए हैं थोड़ा सा नीचे, क्योंकि इतनी देर कढ़ाई रखी रही और जितनी देर मैंने मशीन में भरे हैं बेसन, इतनी देर में ना थोड़े से जो बच गए थे नीचे से लग जाते हैं ना तो वो तो काले हो ही जाते हैं। लेकिन इसका कलर इतना बढ़िया सा आया है, देखो एकदम परफेक्ट कलर हमारा आया है बेसन के सेव का, जैसे बिल्कुल मार्केट में मिलती है ना, बिल्कुल वही वाला कलर आया है। तो फ्रेंड्स एक बार इस तरह से मेरे तरीके से एक बार बना ट्राई ज़रूर करना, बनाना, खाना, मेहमानों को खिलाना, बच्चों को खिलाना। मार्केट की चीज़ें ना थोड़ी सी ये होती हैं कि मार्केट की भुजिया होती है तो अच्छी लगती, सभी को लोगों को अच्छी लगती है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, लेकिन वो ऐसे तेल में बनती हैं कि जो तेल रखा हुआ होता है बहुत दिनों का रखा हुआ होता है। तो वो लोग जो बनाते हैं तेल रखा हुआ तेल बनाते हैं, उसी में बनाते रहते हैं, उसी में बनाते रहते हैं। लेकिन जो हम लोग घर में बनाते हैं, घर में हम लोग एकदम अलग तेल से बनाते हैं, एकदम साफ़ सुथरे तेल से बनाते हैं जो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। एक दो बार इस्तेमाल करने के बाद तेल हटा दिया जाता है, ख़राब हो जाता है तो फिर उसका कुछ भी नहीं बनता है, क्योंकि जब तेल ख़राब होगा तो स्वास्थ्य भी ख़राब होगा। स्वास्थ्य को अच्छे अच्छा रखने के लिए हमें तेल भी साफ़ सुथरा ही खाना चाहिए। तो ये भी इतने बढ़िया से क्रिस्पी बने हैं। फ्रेंड्स आवाज़ आ रही, इसकी भी आवाज़ आ रही होगी, इतने क्रिस्पी बन गए हैं, कुरकुरे से हमारे सेव बन गए हैं। तो नमकीन सेव हमारे कुछ इस तरह से बन गए हैं और मोटे वाले जो सेव हमने बनाए तो इस तरह से बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स ये हो गए हमारे बेसन के सेव मोटे और नमकीन। मोटे मेरी पसंद के, महीन वाले बच्चों की सबकी पसंद के। तो ये मोटे मैंने अपने लिए बनाई, मुझे इस तरह के ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में बहुत, और बढ़िया से एकदम कुरकुरे हमारे सेव हो गए हैं तैयार। शाम की चाय के लिए मज़ा आ जाएगा अब तो शाम की चाय पीने में। और फिर जाड़ा है तो जाड़े में तो चाय तो दिन भर चाहिए होती है, और उसके साथ में कुछ ना कुछ खाने के लिए भी चाहिए होता है। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक थैंक यू, बाय। एंजॉय करिए मेरी रेसिपीज, फुल वॉच करिए। आलू भुजिया, बेसन के सेव मोटे और पतले, तो तीन तरह के मैंने तीन फ्लेवर में बनाए हैं, तीन तरह के मेरी सेव तैयार हो गए हैं। आलू भुजिया हमारी तैयार हो गई है स्टोर करने के लिए, तो इसको भी अब हम भर के डब्बे में स्टोर कर देंगे। और मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक थैंक यू, बाय।